इस लेंथ फोर एड शिक्षी उनिट रेस्पेट भी दो इस अपने पस क्या गिवन है एक ट्रेंगल कि बने तिक उसके लेंथ फोर एल्टी चूर्स गिवन है तीनों वाटेश से को रिस्पेंगल पर ठीक है तो यह लेटट्स अपने पास यह ट्रींगल है इसके वाटेक्स क क्या हो जैंगे यहाँ पर A और यहाँ पर B और यहाँ पर C तो कि इसके altitudes अपने पर L1 है इसके लिए length के आपने पस L2 है और इसके लेंद के आपने पस इसके length L3 है अगर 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 मैं तो इसके लिए area लिक्वा लिखों यह लिखो तो 1 by 2 into area side C और L3 क्या है यहाँ पर length of altitudes क्या है 3, 4 and 6 3, 4 and 6 length of altitudes है ठीक है तो let's say मैं L1 की value यहाँ पर 3 एजीम करता हूं L2 की value अपन 4 एजीम कर ले और L3 की value 6 एजीम कर ले ठीक है और in radius की value कर अपन देखें इंडेडियस आर्ड जो होता है उसके लिए फॉर्मला क्या होता है डिल्टा अपॉन एस यहां से अगर पने इसकी वैलु देखें तो ल1 की वैलु अपने को गीवन है इस एक्विशंस अगर आपन देखें स्मॉल एक की वैलु क्या आजाएगी थे स्मॉल एक वैलु कि c is equal to two delta upon l3 ठीक है यह value आजाएगी तो यह जाएगा टू delta area तो triangle के लिए same ही होगा l1 की value क्या है अपने पास l13 l24 और l36 तो यहा जाएगा टू डू डिल्टा पून थ्री और यहां पर value आजाएगा टू डेल्टा आपॉन 6 यह इसकी वाइलू होगी ठीक है यह आज इक अपने पास ए यह बी सी की वाइलू आगे इन टर्मस ऑफ डेल्टा ठीक है एलोन एल टू एल टू एल्टा आथे 345 यहांसा अगर मैं एस इसके लिए स्वाल्ब करूंगा एस क्या होता एस होता ए प्लस क्लस देजरी क्या ए宅ब नाए अब करेंगे तो एक वाइल्टा ट्री फ्लस बी की वाइल्टा पॉन फॉरर इक होता प्र उसको वाइलेटर करें ऐसह अगरकरा नई म hoorisu सकते है तू डेल्टा टू टिया टाफ यह प्लस भी ब्लस चीरा किया रजाएगा यहांब आजायगा प्लस 1 बाई 6 यह इसकी value होगी 2 से 2 अपन इसको cancel out करते हैं 2 से इसको cancel out करतेंगे तो बाहर में क्या बाज़ेगा यहां पर delta और इसके लिए LCM क्या जाएगा 12 तो 3 4 जाट 12 प्लस 4 3 जाट 12 प्लस 6 2 जाट 12 यह इसकी value होगी अब अगरपन देखे हो तो यह जाएगा delta और 4 प्लस 3 7 प्लस 2 तो यह जाएगा 9 delta अपन 12 इसको अगरपन simplify करेंगे तो 3 से cancel out कर सकते हैं तो यह जाएगा 3 delta अपन 4 तो यहां से इंडेडियस की जो value आजाएगी इंडेडियस की value delta अपन S तो delta की value क्या है यह जाएगा delta पूट करें और S की value क्या है यह solve के 3 delta by 4 तो S की value आएगा 3 delta by 4 तो यह basically क्या आजाएगा आपने पास 4 by 3 ठीक है तो delta delta cancel out radius की value क्या आजाएगी 4 by 3 unit तो option B is the right answer